दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Neel में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश पुलिस 2022 जिसकी एग्जाम जो है हाल ही में कंडक्ट करवाई गई है। 17 फरवरी को एग्जाम खत्म हुई है, तो उसकी cut off के बारे में बात करने वाले। दोस्तों, ये वीडियो जो आपने बाकी वीडियोस अगर यूट्यूब पर देखे होंगे तो उनसे बिल्कुल अलग होने वाला है। इसके बारे में इसको दोस्तों हम आ, सभी पहलुओं को नज़र मतलब ध्यान में रखते हुए ये काम करने वाले हैं कि cut off किस टाइप से हो सकती है। दोस्तों, यहाँ पर दो प्रकार की cut off की बात करेंगे। एक तो फिजिकल टेस्ट के लिए आपको कितने नंबर पर बुलाया जाएगा और आपका अगर बुला भी लिया है तो आपका फाइनल सिलेक्शन क्या हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, फाइनल सिलेक्शन की cut off क्या रहने वाली है। इसमें दोस्तों तो 2017 वाली वैकेंसी थी, उसकी जो है क्राइटेरिया उसको भी ध्यान में रखा गया है। साथ ही नंबर ऑफ पोस्ट और पेपर पैटर्न, जो भी क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, जो भी क्वेश्चन गलत दिए गए हैं, उन सबको ध्यान में रखकर ये वीडियो बनाया गया है। तो हो सकता है कि आपको वीडियो थोड़ा सा बाकी वीडियो से अलग लगे, लेकिन सच्चाई दोस्तों यही है। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिए ताकि आपको cut off की सारी जानकारी हो जाए। और मैं इसमें दोस्तों unreserved, E W S, O B C, S C, S T और अदर स्टेट वालों के लिए भी cut off के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी से। दोस्तों, उसके पहले मैं आपको बता दूं कि आप अगर एमपी फॉरेस्ट गार्ड की जिसकी वैकेंसी जो 1340 पदों की आने वाली है, अगर उसकी तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप तैयारी परीक्षा ऐप के साथ में कर सकते हैं। परीक्षा ऐप दोस्तों आपको मिल जाएगी, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी, आप Download कर सकते हैं उसे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से भी Download कर सकते हैं। आप अगर नील 50 कोड का यूज करते हैं तो फ्लैट 50% का आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, अब अगर cut off की बात की जाए तो cut off for physical test, यहां पर दोस्तों सबसे पहले मैं केवल फिजिकल टेस्ट की cut off बताने, बताने वाला हूं कि जैसे आपका एग्जाम हो गया है और आपको फिजिकल में कितने नंबर के लिए बुलाया जाएगा और क्या चेंजेस हो सकते हैं इस cut off में भी। तो दोस्तों सबसे पहले बात की जाए कि चार हजार वैकेंसियां थी, उसमें दो हजार वैकेंसियां और ऐड कर दी गई, मतलब छह हजार वैकेंसियां यहां पर हो गई है। इसके अलावा दोस्तों अनरिजर्व की अगर cut off की बात की जाए तो अनरिजर्व में मेल के लिए बहत्तर नंबर cut off जा सकती है। दोस्तों बहत्तर नंबर अनरिजर्व में मेल के लिए cut off जा सकती है। फिजिकल के लिए बता रहा हूं, और फिजिकल में दोस्तों यहां पर प्लस वन या प्लस टू नंबर बढ़ भी सकते हैं। यहां पर दोस्तों प्लस वन या प्लस टू भी हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों फीमेल की बात की जाए तो फीमेल में मैंने यहां पर सिक्सटी बताया और अंडरलाइन भी किया है दोस्तों। इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है दोस्तों कि अगर आपने देखा होगा तो जो लास्ट ईयर 2017 की cut off गई थी वो वो cut off जो है दोस्तों ओबीसी फीमेल से कहीं ज्यादा, कहीं कम गई थी, मतलब 49 के आसपास इतनी कम cut off गई थी। तो दोस्तों ऐसा क्यों हुआ था पिछली बार और इस बार क्यों नहीं होगा ऐसा, तो उसके बारे में बता दूं कि अगर आप अभी भी ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ओबीसी जनरल फीमेल की cut off कम जाएगी तो दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि इस बार नंबर ऑफ पोस्ट भी कम है और इस बार दोस्तों कंपटीशन पिछली बार की तुलना में भी ज्यादा है। ठीक है, तो यहां पर ये एक्सेप्ट कर, एक्सपेक्ट करना बिल्कुल गलत होगा कि आपकी जो cut off है फीमेल की वो 50 से 55 नंबर जाएगी। यहां पर दोस्तों आपको कम से कम 60 नंबर के लिए आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। मैं दोस्तों यहां पर फाइनल cut off की बात नहीं कर रहा हूं।
अगर ईडब्ल्यूएस की बात की जाए तो दोस्तों ईडब्ल्यूएस का cut off जो है ओबीसी से इस बार थोड़ा सा कम जाने वाला है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस में बहुत सारे क्राइटेरिया है दोस्तों कि बहुत सौ का ईडब्ल्यूएस का फॉर्म अभी तक जो है सर्टिफिकेट अभी तक बना नहीं है और जो भी cut off जाने वाली है वो 68 मेल की जाएगी। फीमेल की अगर cut off की बात की जाए तो 60 cut off यहाँ पर जा सकती है। हो सकता है दोस्तों ईडब्ल्यूएस फीमेल में cut off थोड़ी सी कम ज़्यादा हो जाए, इसलिए यहाँ पर अंडरलाइन किया गया है। यहाँ से दो से चार नंबर कम ज़्यादा भी हो सकती है, ज़्यादा तो नहीं होगी, कम ही होगी यहाँ पर। अगर दोस्तों ओबीसी मेल की बात की जाए तो ओबीसी मेल 70 नंबर है। यहां पर दोस्तों मैं फिर से कहना चाहूंगा कि ओबीसी मेल की cut off 70 है, लेकिन plus two plus three number भी यहां पर हो सकता है। लेकिन फिजिकल के लिए अगर आपका 70 नंबर है तो आप फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। ओबीसी फीमेल की बात की जाए तो यहां पर पैंसठ नंबर यहां पर cut off होने वाला है दोस्तों, क्योंकि ओबीसी फीमेल जो है कैंडिडेट भी बहुत ज्यादा है और तैंतीस प्रतिशत का आरक्षण के बाद भी दोस्तों एबीसी को ओबीसी में रखना, ओबीसी फीमेल को ओबीसी फीमेल में ही रखना है, मतलब पैंसठ नंबर कम से कम cut off हो सकती है, इससे कम cut off नहीं जाएगी। अगर एससी की बात की जाए दोस्तों, एससी मेल की बात की जाए तो पैंसठ नंबर की cut off रहेगी, फीमेल की cut off दोस्तों पचपन नंबर की रहेगी और एसटी मेल की cut off बासठ नंबर और एसटी फीमेल की cut off बावन नंबर रहेगी। दोस्तों यहां पर आपको लग रहा होगा कि बाकी जो वीडियोस हैं उनसे ज्यादा यहां पर मैंने cut off बताई है, लेकिन दोस्तों आप कुछ भी समझे लेकिन हकीकत जो है वो यही है, क्योंकि हर पेपर में लगभग दो से तीन क्वेश्चन जो है बोनस होने वाले हैं या फिर बोनस नहीं होगा, मतलब वो हटने वाले हैं, क्वेश्चन हटने वाले हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर एक ही शिफ्ट में ऐसा हो रहा है या फिर नंबर ऑफ शिफ्ट में शिफ्ट में ऐसा हो रहा है। ये दोस्तों लगभग सभी शिफ्टों में ये पैटर्न फॉलो होने वाला है कि दो से तीन क्वेश्चन वहां पर हटने वाले हैं। ये आपको पता है, आपने अपना पेपर एनालिसिस देख लिया होगा कि किस किस क्वेश्चन में आपको जो है गलत दिए गए थे क्वेश्चन, ठीक है। तो यहां पर दो से तीन क्वेश्चन हर शिफ्ट में चेंज होने वाले हैं, मतलब इसका किसी भी शिफ्ट पर इतना गहरा प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि हर शिफ्ट वालों को दो से तीन नंबर का क्या है, दो से तीन से नंबर हटाए जाएंगे, ठीक है। दूसरी बात करें दोस्तों 2017 से कंपैरिजन करें तो 2017 की दोस्तों जो यूआर की मेल की cut off की बात की जाए तो फिजिकल के लिए आपको बुलाया गया था वहां पर 71 नंबर के लिए, और आपकी जो फाइनल cut off गई थी दोस्तों वो 74 के आसपास गई थी, यानी कि आपके यहां पर तीन से चार नंबर का डिफरेंस जो है फाइनल cut off के लिए यहां पर गया था। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं तो उस टाइम पर तो नंबर ऑफ पोस्ट भी क्या थी, ज्यादा थी। इस बार नंबर ऑफ पोस्ट भी कम है, कंपटीशन भी ज्यादा है, ठीक है। ये बात मानते हैं कि दोस्तों साढ़े बारह लाख ने फॉर्म फिल किया था, लेकिन वहां से सिक्सटी परसेंट कैंडिडेट ही केवल एग्जाम दिया है, सिक्सटी परसेंट ने। इसके बारे में दोस्तों मैं एक पूरा वीडियो जो एमपी पुलिस का ओवरव्यू है वो मैं, मैंने बना दिया है, उसको अपलोड करना है, तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं कि एमपी पुलिस का ओवरव्यू किस प्रकार रहा, मतलब कितने फॉर्म भराए गए, कितने फॉर्म, कितने कैंडिडेट एग्जाम देने आए, नंबर ऑफ पोस्ट, फिजिकल क्या क्राइटेरिया क्या होगा और फाइनल सिलेक्शन, इन सब के बारे में मैंने वहां पर बता रखा है। छोटा सा वीडियो है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर देख सकते हैं। अगर अभी तक अपलोड नहीं हुआ है लिंक तो आज शाम तक अपलोड हो जाएगा।
क्लियर है। अब दोस्तों मैं बात कर रहा था कि फाइनल सिलेक्शन की, तो फाइनल सिलेक्शन की दोस्तों अगर बात की जाए तो फाइनल सिलेक्शन में यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल सकती है हर कैटेगरी में कट ऑफ जो है तीन से पांच नंबर की कट ऑफ जो है ज़्यादा देखने को मिल सकती है। हर कैटेगरी में तीन से पांच नंबर की कट ऑफ जो है ज़्यादा देखने को मिलेगी। दोस्तों एक मिथ ये भी था, पहले मैं आपको वो मिथ बता देता हूँ कि यहाँ पर बहुत सारे जो हैं टीचर्स ये बोल रहे हैं कि जो पढ़ाई करते हैं उन बच्चों का फिजिकल अच्छा नहीं होता है, ये वो ऐसी सारी बातें यहाँ पर मेरे को देखने को मिली हैं कई वीडियोस में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे जो है पढ़ाई करते हैं तो वो दोस्तों आजकल उनको भी पता है कि कंपटीशन कितना टफ हो गया है, वैकेंसी नहीं आने वाली है। तो जो बच्चे पढ़ाई करते हैं तो उनको तो श्योर है कि वो जो है एमपी पुलिस की एग्जाम क्लियर कर लेंगे। तो उन्होंने दोस्तों इसकी जो फिजिकल की तैयारी है वो बहुत पहले से ही चालू कर दी है। दोस्तों वैसे बच्चे जिनको पढ़ाई में मन नहीं लगता है, जिनके नंबर कम आते हैं, तो उनको डाउट रहता है। वो क्या करते हैं कि जब उनका रिजल्ट आ जाता है उसके बाद वो फिजिकल की तैयारी करना शुरू करते हैं। लेकिन जो पढ़ाई लिखाई वाले जो बच्चे होते हैं वो उनको तो श्योर है कि वो एग्जाम तो क्लियर कर ही लेंगे, तो वो फिजिकल की फिजिकल की तैयारी जो है दोस्तों बहुत पहले से ही चालू कर देते हैं, तो उनका सिलेक्शन हो जाता है दोस्तों। तो ऐसा भ्रम में नहीं रहना है कि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं जिनके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं, जिनके मार्क्स जो है सेवेंटी प्लस एटी प्लस आ रहे हैं, तो दोस्तों उनका जो है सिलेक्शन नहीं होगा फाइनल में, क्योंकि उनसे फिजिकल नहीं निकाल पाएंगे। दोस्तों अब सभी फिजिकल निकाल लेते हैं क्योंकि वैकेंसी नहीं आती है, और इसी के कारण दोस्तों इन सब ने जो है तैयारी पहले से ही चालू कर दी होगी, और नहीं की है तो अभी जो पेपर गया उसके बाद उन्होंने चालू कर दी होगी। तो आप ये निश्चिंत रहिए, क्योंकि आप दोस्तों अपना लेवल देखिए कि आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं, क्या आप क्लियर कर सकते हैं या नहीं। अगर आप इन क्राइटेरिया के अंदर हैं दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी बेझिझक कर सकते हैं। अगर आप फाइनल सिलेक्शन की बात करते हैं दोस्तों तो अभी नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस बाकी है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरे तो सेवेंटी मार्क्स हैं मेल में, तो क्या मैं फिजिकल की तैयारी करूं, तो दोस्तों फिजिकल में तो आपका हो जाएगा। फिर आप सोचते हैं कि क्या फाइनल सिलेक्शन हो गया या नहीं होगा, तैयारी करूं या नहीं करूं। तो दोस्तों अभी नॉर्मलाइजेशन बाकी है। नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों तीन से पांच से आठ नंबर भी बढ़ते हैं, तो आपकी जो है शिफ्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके मार्क्स कितने बढ़ते हैं। तो अभी से आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों। उसके पहले दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसी जानकारी आपको और मिलती रहे। आप हमारे Teligram channel से भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, फॉलो कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी जो है फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।